नमस्कार मैं पूजा वशिष्ट आप सभी कवन इंडिया हिंदी में स्वागत करती हूँ भारत और पाकिस्तान के रनाफ की खबर के बीच एक अच्छी खबर भी आई है पाकिस्तान में नवजोण सिंध सिद्धू के गले मिलने की डिप्लोमेसी का बड़ा असर हुआ है पाकिस्तान के पैदानमंत्री इमरान खान ने कहा कि पाकिस्तान कर्तारपुर साहिब कौरीडो और भारत के लिए खोलने को तैयार हो गया है हलाके अभी इस पर भारत सरकार के और से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है पाकस्तान ने गुरुनारक देव जी की 550 वी पुनेतिती पर कॉरिडर खुलने का फैसला किया है करतार पर कॉरिडर खुलने का मतलब है कि भारती श्रदालू पाकस्तान के करतार पर साहिब में दर्शिन के लिए जा सकेंगे इसके लिए वीजा की भी जरूरत नहीं पड़ेगी भारत और पाकस्तान के करतार पर के बीच महज 3 किलोमेटर की दूरी है इस दूरी को पार करने के लिए सिख श्रधालों को कड़ी मशक्त करनी पड़ती थी नवजोट सिंग सिदू के पाकिस्तान दौरे को लेकर भरे विवाद हुआ हो लेकिन उन्होंने पाकिस्तान के इस कॉरिडूर को खुलने के लिए बड़ी बेटिंगी थी करतार पूर कोरिडोर का खुलना सिख कौम की आस्ता की जीत मानी जा रही है आपको बता दें सिदू ने जनरल बाजवा से गले मिलने को भी कभी घलत नहीं बताया था सद्दुने कहा था कि अगर करतार पूर कोरिडोर खुलता है तो मैं किसी के भी पाओं पढ़ सकता हूँ खबर पर फिलाल इतना ही और खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए वन इंडिया हिंडी चैनल